Evening everyone, welcome back to my channel. तो आप लोगों की बहुत सारी क्वेरीज थी कि हमारी डी ट्रिपल एस बी का एग्ज़ाम कब होगा, हमारी kendriya vidyalaya की न्यू वैकेंसीज कब आएंगी। एज I know कि आप में से काफ़ी सारे टीचर्स ऐसे होंगे जिन लोगों ने अपना अपना अभी टीचिंग कोर्स कंप्लीट किया होगा and they all are waiting for the K V S vacancies, N V S vacancies and D triple S B vacancies. So और काफ़ी सारे ऐसे बच्चे होंगे जो डी ट्रिपल एस बी का एग्ज़ाम पहली बार देने वाले होंगे, तो उनके लिए एक ही एक्सपीरियंस होगा। बट उसमें से लक्की ऐसे भी होंगे जो फर्स्ट अटैम्प्ट में ही अपना डी ट्रिपल एस बी का एग्ज़ाम निकाल लेंगे। So all the best for that. तो बात कर लेते हैं kendriya vidyalaya की। इसी kendriya vidyalaya की जो वैकेंसीज होती हैं आपको हर दो से ढाई साल के बाद देखने को मिलती है। तो हमारी लास्ट जो kendriya vidyalaya की वैकेंसीज थी आप लोगों ने देखा, ये आपको दो हज़ार बाईस एंड में देखने को मिली थी और इसका दो हज़ार तेईस में एग्ज़ाम हुआ था। और आपको पता है कि कितनी सारी प्रॉब्लम्स भी आई थी। पहले तो बीएड को इनएलिजिबल कर दिया था पीआरटी के लिए, जबकि काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ऐसे थे जो एग्ज़ाम क्वालिफाई करने वाले जो बीएड वाले ही थे। Then उसके बाद ये भी आप लोगों को सुनने में देखा होगा आप लोगों ने कि क्योंकि वो एग्ज़ाम ऑनलाइन मोड में हुआ था तो काफ़ी सारी चीटिंग के केसेस भी आ, मिले थे। तो इसीलिए बहुत सारी प्रॉब्लम हुई थी दो हज़ार तेईस में, जो अभी तक भी कभी kendriya vidyalaya में नहीं होती है। तो आप लोगों की नेक्स्ट वैकेंसीज़ के लिए आप लोग कीप ऑन प्रिपेयरिंग। अभी आपके पास आराम से एक साल है, क्योंकि दो हज़ार चौबीस में आपकी kendriya vidyalaya की न्यू वैकेंसीज बिल्कुल भी नहीं आने वाली हैं। एज ऑफ now दो हज़ार आपको बाईस में एंड में देखने को मिलेगी। तो अगर आप ढाई साल के बाद लगाएंगे तो आप लोगों को ये दो हज़ार पच्चीस में आपको जुलाई अगस्त तक ही देखने को मिलेगी kendriya vidyalaya की new vacancies. And till the time, अगर आप फ्रेशर हैं, अगर आप लोगों ने अभी अभी अपना कोर्स कंप्लीट किया है तो अपनी जी जान लगा दीजिए for D triple S B vacancies and it is the best, मैं बोलूँगी, department to work in as a government. And उसके बाद अगर नहीं होता है डी ट्रिपल एस बी में तो आप लोग अपने kendriya vidyalaya की तैयारी भी साइड बाय साइड शुरू कीजिए। ऐसा देखा जाता है जो बच्चा डी ट्रिपल एस बी का एग्ज़ाम ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट क्लियर कर लेता है वो kendriya vidyalaya का आराम से निकाल ही लेता है एग्ज़ाम, क्योंकि kendriya vidyalaya का एग्ज़ाम जो होता है as compare to D triple S B थोड़ा सा ईजी आता है। As I have given both the exams and qualified it also. And next आप लोगों का जो एग्ज़ाम होगा, इतनी सारी प्रॉब्लम्स होने के बाद जो आपका एग्ज़ाम अब जो kendriya vidyalaya का होगा, it will be in offline mode only. अब कोई ऑनलाइन मोड में नहीं होने वाला एग्ज़ाम, ऑफलाइन मोड में होगा आपका exam, that is hundred percent sure. तो आप लोग अपना एग्ज़ाम की PREPARATION आप लोग कंप्लीट कीजिए। अगर जो भी आप लोग कर रहे हैं, अगर आप लोग कहीं पे प्राइवेट जॉब नहीं कर रहे हैं तो keep on preparing for government job only. But yes, अगर आप प्राइवेट जॉब कर रहे हैं तो इसमें भी कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि जब आप प्राइवेट जॉब करते हैं तो आपको काफ़ी सारी नॉलेज जो होती है, आप प्रैक्टिकल नॉलेज आपको बहुत मिल जाती है बच्चों के साथ, जिससे आप इजीली काफ़ी सारे जो चीज़ें होती हैं आप करते करते पढ़ाते पढ़ाते ही सीख जाते हैं। स्टिल अगर आपको कोई भी doubt related to teaching learning, you can always ask me in the comment section. Thank you everyone, have a nice day.